हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल job funda Club में। दोस्तों आज की जो वैकेंसी आई है आप लोग मेरे थंबनेल में देख सकते हैं, ये सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल में वैकेंसी आई है दोस्तों। इसका पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है, फोर्टी टू थाउजेंड है दोस्तों, सारा अलाउंस वगैरह सब कुछ मिलाकर। एंड ये असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है दोस्तों। तो वीडियो में आगे बढ़ूँ इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर अब तक आप लोगों ने अपने इस इन्फॉर्मेटिव चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, ना अच्छी लगे तो कोई बात नहीं, डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो इसके लिए एलिजिबल हो, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब करने की बात मैंने इसलिए कही क्योंकि इसमें आप लोगों को गवर्नमेंट स्कीम से लेकर यूजीसी के सारे जितने भी नियम कानून होते हैं एंड then उसके बाद पीएचडी की कोई भी नोटिफिकेशन होती है या टीचिंग जॉब से और नॉन टीचिंग जॉब, सभी जॉब की रिलेटेड अपडेट आप लोगों को मिलती रहती है दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं, जानते हैं वैकेंसी आई कहाँ पर है, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, इसमें फ़ी वगैरह है या नहीं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप लोग मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी आप लोगों को दिखाई पड़ चुकी है। टोटल अनरिजर्व कैटेगरी में दो पोस्ट है दोस्तों और एससी कैटेगरी में वन पोस्ट है दोस्तों। और दोस्तों जो ओबीसी कैटेगरी में है या अदर कैटेगरी में आते हैं वो लोग अनरिजर्व कैटेगरी में फॉर्म भर सकते हैं दोस्तों। तो ये assistant professor की वैकेंसी है दोस्तों। इसमें और अदर वैकेंसियाँ भी हैं, मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है, जूनियर क्लर्क की वैकेंसी है, नर्स की वैकेंसी है और इलेक्ट्रिक लाइनमैन की वैकेंसी है दोस्तों। तो लेकिन इसमें जो टीचर जॉब के रिलेटेड जो लोग देखते हैं तो अगर उनका देखा जाए तो ये असिस्टेंट टीचर की वैकेंसी है दोस्तों। इसमें आप लोग पे स्केल यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों। तो इसमें अलाउंस वगैरह सब कुछ मिलकर आपका फोर्टी टू थाउजेंड हो जाता है दोस्तों, स्टार्टिंग पेमेंट होती है आप लोगों की। इसकी लास्ट डेट देख लेते हैं दोस्तों। तो ये अभी स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर से दोस्तों और इसकी लास्ट डेट है छब्बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस दोस्तों। तो अभी आप लोगों के पास काफ़ी टाइम है दोस्तों। और हाँ दोस्तों, इसका मैं जो लिंक है आप लोगों को मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप लोग वहां पर जाकर देख लीजिएगा कि क्या है कैसा है, क्योंकि कोई भी वैकेंसी में अप्लाई करने से पहले एक बार आप लोग स्वयं नोटिफिकेशन खोल कर देख लिया कीजिए, जिससे आप लोग सहमत हो सकें। और दोस्तों देख लेते हैं वैकेंसी आई कहाँ पर है। तो ये वैकेंसी आई है अहमदनगर में दोस्तों। जब आप लोग वीडियो में जाएंगे ना दोस्तों तो आप लोगों को एक ऐसा स्क्रीन दिखाई देगा। मैं दिखाती हूँ कैसी स्क्रीन रहेगी। देखिए फ्रेंड्स, जब आप लोग वीडियो में जब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है नोटिफिकेशन का उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ऐसी स्क्रीन दिखाई देगी। इसमें जो तीसरा नंबर का जो नोटिफिकेशन है इस पर आप लोगों को क्लिक करना है, तब जाकर आप लोगों के सामने पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा दोस्तों। तो हमने जान लिया कि ये वैकेंसी आई कहाँ पर है, इसकी लास्ट डेट को भी हमने देख लिया, इसमें टोटल कितनी पोस्ट है ये भी देख लिया हमने दोस्तों। अब इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं हम लोग।
तो दोस्तों इसकी लास्ट डेट आप लोगों को पता चली गई है छब्बीस दो दो हज़ार इक्कीस, यानी कि छब्बीस फरवरी। अभी काफ़ी टाइम है आप लोगों के पास, तो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। और इसमें दोस्तों हम एज बार को भी देख लेते हैं क्या है इसमें, आगे बढ़ते हैं। टोटल दस पोस्ट, दस पेजेस की ये नोटिफिकेशन है दोस्तों, देख लीजिए। हमें असिस्टेंट टीचर का हम देख ले देख लेते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इसमें बेसिकली ये है कि आप लोग ट्वेल्थ पास होने चाहिए फिफ्टी परसेंट ऑफ मार्क्स के साथ, और आपका डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन में होना चाहिए। लोगों ने स्पेशल एजुकेशन किया होना चाहिए ट्वेल्थ पास होने के बाद दोस्तों, या फिर आप लोगों ने ट्वेल्थ पास करने के बाद बीएड किया होना चाहिए दोस्तों। और इसके बाद यहाँ पर है, अगर आप लोगों ने सी टेट पास किया है और टेट पास किया है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपने M S C I T वगैरह का कोई एक्स्ट्रा कोर्सेज किया है तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या आप लोगों को इसका एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा दोस्तों। और इन केस जैसे अगर मान लीजिए आप लोगों ने अभी तक सी टेट या टेट ही किया है, जो क्वालिफिकेशन इसमें मैंडेटरी है वो किया है, तो आप लोग अप्लाई कर दीजिए। और एक्स्ट्रा जो चीज़ें मांगी जैसे M S C I T वगैरह का, तो इसको आप लोग बाद में भी, आप लोगों को छः महीने का समय दिया जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा कोर्स अगर आप लोग सीख, वो सीखने के बाद आप लोग बाद में भी उसके सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड उन्हें कर सकते हैं दोस्तों। या फिर आपका डीएड होना चाहिए स्पेशल एजुकेशन में दोस्तों, और जो बीएड है वो मैंडेटरी है दोस्तों इसमें, ये मैं आप लोगों को बता दी हूँ। तो ये आप लोगों को पता चल गया है कि इसमें क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए दोस्तों। अब इसमें हम एज लिमिट देख लेते हैं कि क्या है। तो एज लिमिट दोस्तों वहाँ के रूल रेगुलेशन के हिसाब से होगी, लेकिन स्टार्टिंग कम से कम मिनिमम एटीन ईयर्स एटीन ईयर्स से होनी चाहिए और मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव ईयर्स दोस्तों। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेंशन है कि कम से कम आप लोगों की एज अट्ठारह होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस ईयर्स। और इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर ये एज का बार कैसे आप लोगों को क्राइटेरिया को कैसे लेना है, तो ये छब्बीस दो दो हज़ार इक्कीस के हिसाब से आप लोगों को जोड़ना है दोस्तों, उस हिसाब से आप लोग देख लीजिएगा। और दोस्तों अब हम इसमें देख लेते हैं इसमें फ़ीस वगैरह है या नहीं है। और दोस्तों इसमें का देखिए पेपर का कैसा है, एग्ज़ाम होंगे दोस्तों इसमें, तो ये लोग ये चीज़ आप अपने दिमाग में रखिएगा कि एग्ज़ाम इसमें होने वाले हैं। और इसमें देख लेते हैं हम कि रॉन्ग आंसर्स पे कुछ होने वाला है या नहीं। तो penalty for wrong answers, candidate should note that for each wrong answer one fourth यानी कि zero point two five percent of the marks assign to that question will be deducted. यानी कि अगर आप कोई एक क्वेश्चन गलत करते हैं तो उस पर आपका zero point two five percent marks उसमें डिडक्ट हो जाएगा दोस्तों। इसका एग्जामिनेशन देख लीजिए क्या क्या होने वाला है। तो असिस्टेंट टीचर के लिए देखिए दोस्तों क्या होने वाला है। तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपका होगा, उसके बाद general awareness, numerical aptitude, English comprehension होगा दोस्तों, और कंप्यूटर नॉलेज आपकी मैंडेटरी होनी चाहिए दोस्तों। और टोटल पेपर होगा हंड्रेड मार्क्स का। अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं, सिलेबस कैसा है।
तो ये आप लोग पूरा अच्छे से रीड कर लीजिएगा क्या है। तो general intelligence and reasoning will be included both verbal and non verbal. तो इसमें दोनों चीज़ें आने वाली है, वर्बल रीजनिंग भी होगी, नॉन वर्बल रीजनिंग भी होगी। और जनरल अवेयरनेस में दोस्तों क्या क्या चीज़ें इंक्लूडिंग होगी तो मैं पढ़ देती हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। हिस्ट्री होना चाहिए, कल्चर, ज्योग्राफी, उसके बाद economic science, general politician, Indian constitution होना चाहिए, करंट अफेयर्स, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए दोस्तों। और न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड में आप लोगों को पता है कि अर्थमेटिकल जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो होने चाहिए, क्लियर, मतलब ये सारी चीज़ों की जानकारी आपको होनी चाहिए दोस्तों। और एप्लीकेशन फ़ीस देख लेते हैं दोस्तों। तो इसमें जो है कैटेगरी, जो फिज़िकल हैंडीकैप हैं उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। और अनरिजर्व कैटेगरी के लिए देखिए दोस्तों 500 फीस है। एंड then उसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, एससी के लिए नील है, ओबीसी के लिए भी आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर भी वही चीज़ है कि आपका last date of submission online जो होना चाहिए वो छब्बीस दो होना चाहिए, यानी कि फरवरी में, और स्टार्ट हुआ है ट्वेंटी नाइन से दोस्तों। तो इसको आप लोग, और आपको जो एडमिट कार्ड है आप इनके पोर्टल पर जाकर जब डाउनलोड करेंगे तो वहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा। एडमिट कार्ड जब रिलीज़ होने वाला रहेगा तो जो आप अपना नंबर देंगे उस पर आपको वो मैसेज आ जाएगा फ्रेंड्स। तो आप लोग इसे पूरा अच्छे से देख लीजिएगा दोस्तों। और हाँ दोस्तों, ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं अगर पूरा पढ़ते बैठूंगी फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। और अच्छा, हम देख लेते हैं कि इसको हमें देना कैसे, इसको आ, तो हाँ, तो इसको आप लोग अप्लाई कैसे करेंगे दोस्तों, ये ज़रूरी बात तो हमें करनी थी। हाँ, अप्लाई करेंगे कैसे दोस्तों, तो इसको आप लोगों को ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। जैसे यहाँ पर जो साइट दिखाई दे रही है दोस्तों, इस साइट पर जाकर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो पूरा फॉर्म खुलेगा दोस्तों। वहाँ पर आप लोग जैसे स्टार्टिंग प्रोसेस होता है, आपको ईमेल आईडी देनी पड़ती है वेरिफिकेशन के लिए, तो वो वेरिफिकेशन के बाद दोस्तों आपके सामने पूरा फॉर्म खुलेगा। तो यहाँ पर देख लीजिएगा दोस्तों अच्छे से कि क्या-क्या डिटेल्स हैं। तो ये आप लोग समझ गए हैं कि ऑफलाइन मोड में नहीं अप्लाई करना है, इसमें ऑनलाइन मोड में अप्लाई करना है फ्रेंड्स। और हाँ फ्रेंड्स, अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी होगी तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, मैं ज़रूर से ज़रूर आप लोगों की हेल्प करूँगी फ्रेंड्स। और हाँ, मुझे ऐसा लगता है कि एक बार नोटिफिकेशन आप लोग रीड करिएगा और आप लोगों को लगता है कि आप लोग एलिजिबल हैं तो इसको प्लीज़ आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। और हाँ फ्रेंड्स, ऑल द.